Hi guys welcome to my channel once again. So friends market में आपको आने वाले कुछ ही दिनों में ओप्पो और वीवो कंपनी के दो पावरफुल स्मार्टफोन देखने को मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, ओप्पो कंपनी अपनी फाइंड X5 सीरीज को लेकर आ रही है, जिसके अंदर आपको सबसे पहले Oppo Find X5 Pro smartphone देखने को मिलेगा। वहीं दोस्तों दूसरी तरफ वीवो कंपनी भी अपनी नेक्स्ट सीरीज को आगे बढ़ाते हुए अपने नए स्मार्टफोन Vivo Nex 5 को लेकर आ रही है। और दोस्तों यह स्मार्टफोन भी Oppo Find X5 Pro smartphone की तरह ही एक पावरफुल स्मार्टफोन होने वाला है। सो फ्रेंड्स, इन दोनों ही स्मार्टफोन को लेकर लगभग सभी कंफर्म स्पेसिफिकेशन सामने आ चुकी है और इन दोनों ही स्मार्टफोन की पिक्चर्स भी सामने आ चुकी हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इन दोनों ही स्मार्टफोन को कंपेयर करके बताएंगे कि आपके लिए इनमें से कौन सा स्मार्टफोन बढ़िया रहेगा, किस स्मार्टफोन के अंदर आपको ज्यादा बढ़िया फीचर्स मिलेंगे और आपको इनमें से कौन सा स्मार्टफोन खरीदना चाहिए। तो दोस्तों यदि आप भी वीवो और ओप्पो कंपनी के फैन हैं तो दोस्तों बने रहिए आप इस वीडियो में एंड तक, और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो की शुरुआत करेंगे इन दोनों ही स्मार्टफोन के लुक और इनके डिजाइन के साथ। तो दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन अंदर आपको कर्व्ड डिस्प्ले देखने को मिलेगी जो कि पंच होल कटआउट के साथ आएगी। लेकिन दोस्तों Vivo Nex 5 स्मार्टफोन अंदर आपको सेंटर पंच होल कटआउट देखने को मिलेगा। बैक पैनल के बारे में बात की जाए तो दोस्तों Oppo Find X5 Pro smartphone अंदर आपको ट्रिपल कैमरा सेंसर देखने को मिलेंगे। वहीं अगर दोस्तों Vivo Nex 5 स्मार्टफोन के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन अंदर आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। तो दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन का लुक और इनका डिजाइन अलग अलग टाइप का होने वाला है। फीचर्स के बारे में बात की जाए तो दोस्तों Oppo Find X5 Pro smartphone अंदर आपको कंपनी छह पॉइंट अठहत्तर इंच की L T P O two point zero AMOLED display देने वाली है जो कि चौदह सौ चालीस गुणा बत्तीस सौ सोलह पिक्सल के रिजोल्यूशन के साथ आएगी और इसका एस्पेक्ट रेशियो बीस अनुपात नौ होगा। और इसकी कॉर्नर के ऊपर आपको गोरिल्ला ग्लास विक्टस का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगा और इसके अंदर आपको एक सौ बीस हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का भी सपोर्ट मिलेगा। वहीं अगर दोस्तों Vivo Nex 5 स्मार्टफोन के बारे में बात की जाए तो दोस्तों स्मार्टफोन अंदर आपको कंपनी लगभग सात इंच की L T P O AMOLED display provide कराने वाली है जो कि चौदह सौ चालीस गुणा बत्तीस सौ सोलह पिक्सल के रेजोल्यूशन के साथ आएगी और इसका एस्पेक्ट रेशियो भी बीस अनुपात नौ होगा। और इसकी कॉर्नर के ऊपर आपको गोरिल्ला ग्लास विक्टस का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगा और इसके अंदर भी आपको एक सौ बीस हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट मिलेगा। तो दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन की डिस्प्ले के अंदर आपको इतना ज्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको L T P O AMOLED display देखने को मिलेगी, जिससे दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको जबरदस्त वीडियो व्यूइंग एक्सपीरियंस मिलने वाला है। और दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों अगर बात की जाए इन दोनों ही स्मार्टफोन के वेरिएंट के बारे में तो दोस्तों मार्केट में Oppo Find X5 Pro smartphone आपको बारह जीबी रैम के वेरिएंट में देखने को मिलेगा, जिसके साथ आपको दो सौ छप्पन जीबी और पाँच सौ बारह जीबी इंटरनल स्टोरेज वाले वेरिएंट मिलेंगे। वहीं अगर दोस्तों वीवो नेक्स स्मार्टफोन के बारे में बात की जाए तो दोस्तों यह स्मार्टफोन आपको शायद मार्केट में आठ जीबी और बारह जीबी रैम के वेरिएंट में देखने को मिल जाएगा, जिसके साथ आपको एक सौ अट्ठाईस जीबी और दो सौ छप्पन जीबी का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों मार्केट में Vivo Nex 5 स्मार्टफोन को कंपनी शायद दो वेरिएंट में उतार सकती है, लेकिन दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन के वेरिएंट के बारे में ज्यादा जानकारी सामने नहीं आई है। और दोस्तों अगर बात की जाए इन दोनों ही स्मार्टफोन के कैमरा सेंसर के बारे में तो दोस्तों Oppo Find X5 Pro smartphone आपको कंपनी 50 मेगापिक्सल, 50 मेगापिक्सल और 13 मेगापिक्सल का रियर कैमरा और 32 मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा प्रोवाइड कराने वाली है। वहीं अगर दोस्तों Vivo Nex 5 स्मार्टफोन के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन आपको कंपनी 50 मेगापिक्सल, 50 मेगापिक्सल, 13 मेगापिक्सल और 8 मेगापिक्सल का रियर कैमरा और 32 मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा प्रोवाइड करा सकती है। तो दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन के कैमरा के अंदर भी आपको इतना ज्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन अंदर आपको बढ़िया क्वालिटी के बढ़िया कैमरा सेंसर देखने को मिलेंगे। लेकिन दोस्तों Vivo Nex 5 स्मार्टफोन अंदर आपको जेसिस कंपनी के सेंसर देखने को मिलेंगे, जो कि दोस्तों आपको Vivo X70 सीरीज के अंदर भी देखने को मिलते हैं। लेकिन दोस्तों Oppo Find X5 Pro smartphone के कैमरा सेंसर के ऊपर भी कंपनी ने बहुत ज्यादा जोर दिया है। इस स्मार्टफोन की भी पिक्चर्स क्वालिटी नेक्स्ट लेवल होने वाली है। और दोस्तों अगर बात की जाए इन दोनों ही स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में तो दोस्तों लीक्स डिटेल के मुताबिक इन दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको एक ही चिपसेट देखने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, इन दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ओक्टा कोर प्रोसेसर के साथ स्नैपड्रैगन एट जी एन वन का सेंसर देखने को मिलेगा और ये दोनों ही स्मार्टफोन एंड्रॉइड 12 ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर काम करेंगे। और ग्राफिक के लिए इन दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको एड्रीनो 730 का जीपीयू भी देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों प्रोसेसर के मामले में दोनों ही स्मार्टफोन बिल्कुल एक जैसे रहेंगे। इन दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको स्नैपड्रैगन का बढ़िया और अच्छा पावरफुल प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जिससे दोस्तों ये दोनों ही स्मार्टफोन आपको जबरदस्त परफॉर्मेंस देने वाले हैं। तो दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन के प्रोसेसर की तरफ भी आपको देखने की जरूरत नहीं होगी। बैटरी के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन की शायद बैटरी के अंदर भी आपको डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि दोस्तों Oppo Find X5 Pro smartphone अंदर आपको कंपनी 80 वाट के वायर्ड फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली पाँच हजार एम एच की पावरफुल बैटरी प्रोवाइड कराने वाली है, जिसके साथ आपको शायद 50 वाट का वायरलेस फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल सकता है। वहीं अगर दोस्तों Vivo Nex 5 स्मार्टफोन के बारे में बात की जाए तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में भी आपको शायद कंपनी 80 वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली पाँच हजार एम एच की पावरफुल बैटरी प्रोवाइड करा सकती है, क्योंकि दोस्तों कुछ दिन पहले कुछ ऐसी लीक्स डिटेल सामने आई थी कि वीवो कंपनी के आने वाले स्मार्टफोन के अंदर आपको 100 वाट या 80 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलेगा। लेकिन दोस्तों जो भी हो मार्केट में दोनों ही स्मार्टफोन तहलका मचाने वाले हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि दोस्तों इन दोनों ही स्मार्टफोन अंदर आपको कंपनी जबरदस्त फीचर्स प्रोवाइड कराने वाले हैं। तो दोस्तों मार्केट में इन दोनों ही स्मार्टफोन की आपस में तो कड़ी टक्कर होने ही वाली है। इसके साथ ही दोस्तों ये दोनों ही स्मार्टफोन मार्केट में सैमसंग गैलेक्सी S22 सीरीज और वन प्लस टेन प्रो जैसे स्मार्टफोन को कड़ी टक्कर देने वाले हैं। बाकी दोस्तों अगर इन दोनों स्मार्टफोन की लॉन्चिंग डेट के बारे में बात की जाए तो दोस्तों Vivo Nex 5 स्मार्टफोन आपको इस महीने के एंड तक मार्केट में देखने को मिल जाएगा। और वहीं अगर दोस्तों Oppo Find X5 Pro smartphone के बारे में बात की जाए तो दोस्तों यह स्मार्टफोन भी अब लॉन्चिंग से ज्यादा दूर नहीं है। तो दोस्तों आपको इनमें से कौन सा स्मार्टफोन सबसे ज्यादा पसंद आया हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।